सत्स्रीकाल बच्चियों, स्वागत है तो हड़ा पंजाबी दी यूट्यूब क्लास दे विच आज जैसी नौमी जमादी पाठ पुस्त तक साहित केरना विच दर्जवार तक गपवाज करांगे जीडा की प्यारा सिंग दाता दा लिख्या हुया है प्यारा सिंग दाता दा जनम 15 जुलाई 1922 नू पिंड दाता पट जिला रावल पिंडी जिडा की आजकल पाकिस्तान विच है तो हुया उननू हास व्यांग दा बादशा के हाजन्दा है क्योंकि उनना दिया रचनामा जित्ते साड़े लेई समाज दी सची तस्वीर पेश कर दिया हन सानू साड़े समाज दी गल्ला उत्ते साड़े समाज बारे सोचन लेई मजबूर कर दिया हन उत्ते ही सानू हसन्दा एक मौका दिन दिया हन असी उनन दिया रचनामा पड़के खुश हुन दे हां, हस दे हां, क्योंके उनना ने अपनिया रचनामा विच ज्यादा तर साड़े समाज दे उपर हास व्यांग किता है पाव साड़े समाज दे उपर एक टिपनी किती है अते हासे हासे दे वेच ही सानू कुझ सिखाण दी कोशिश किती है उन्हा ने बहुत सारी रचनावा रचियां जिनना विचोहन हास व्यंग जीवनिया इते हास सफर नामे अनुवाद किते ने बहुत सारी पुस्तका दे उन्हा ने बाल साहत बहुत सारा उन्हा ने रचिया है इस्तों इलावों उन्ना ने सफलता आते नमा साहत रसल्यां दी संपाधना वी किती है सो उन्ना दी ही एक रचना आज असी पड़न जा रहे हैं हां गपवाज जेडी के साड़े सलेवस वीच दर्ज है सो लेखक केंदे हन के बटेर वाज, मुर्ग वाज, कबूतर वाज, पतंग वाज इन्न वांग ही साड़े समाज देविच गपवाज दीवी ही अपनी ही एक विशेस महतता है एवी साड़ी जिन्दगी देविच एक महततव राख दे हन लिखा किन्द है कि एस अनू हर थांते मिल जानदा है अज बीमी सदीदे विच कोई भी इनसान एक कहन दी दलेरी नी कर सकदा कि उसनू गापवाजे कदी दर्शन नहीं होई सो एक अपवाज के होजे हुंदेने एक अपवाज केंदे आपता बेकार हुंदेने बेशको कोई काम नहीं कर दे पर गल्ला करनगे बडियां ही तकड़े कार उबारियां वालियां सेठां वालियां उननाने कदी बिल्ली नहीं मारी हुंदी ते गल करंगे शेर अंदा शिकार करंदी जमीन अस्मान दे कलावेता ही इस तरह मलांदे ने जिवें शेख चिली देया बाप हूँ सेख चिली बहुत ही जादा सेख चिली एक मन्या जानधा है के बहुत जादा गप मारन वाला इन्सान ठीक है उन्हों से एख चिली केहा जान्दा है सो केंदे एहे उनना दे भी बाप हन गपवाज गल गल बिच बड़ियां हस्तियां दे हवाले देना इनना दी आदत हुन्दी है पिंडो शैरों ही कदी बाहर नी निकले हुन्दे ते गल्ला खर देने जर्मनी रूस अमरीक का दिया मिले का दिये है छोटे मोटे किसे लीडर नो नी हुन्दे पर जाहर एदा करनगे शो एदा करनगे कि जिमें परदा अनमांत्री भी होना तो मश्वरा लेके जानदा होई सो केंदे गपवाज दी गल दास देने कि एक बार गपवाज कहा रहा सी कि स्टालेन नो मिलन समय उसने उसनों दस्या के दूसरी राज किवें करना है सो इस तरह दियां जिडियां गपवाज मार दे होन देने एनियां वड़ियां वड़ियां फड़ा एक अपवाज मार देने लेखक नू पहली वार गपबाज दे दर्शन केंदा मैंनू साड़े पिंड़ दी महफिल विच होए सी पिंड़ विच असी जान देयां के किस तरह लोग खान पीन तो वेले होके बोड़ा नीचे बैट जान देयां पुराने समय दी गल है आज दे समय विच ए रुजा अंजेडा है थोड़ा काट गया है पर पुराने समय विच की होँदा सी के लोग की खान पीन तो अपने कमा कारण तो वेले होके बोड़ा नीचे आके बैट जन दे सी जित्ते हो अपना मनोरंजन कर दे सी क्योंकि आज दे समय दे विच मनोरंजन दे साधन होर हाँ पुराने समय दे विच ए साधन नहीं सी ना ते फोन होंदे सी ना ही टीवी होंदे सी यह सारियां चीजां नहीं हुँँदी हैं सी, बसकी कि क contours was, कि प्रमाइThe भीच च्छोटीअं मोटी यांखेदव. शत्रांज वगेरा खेद दे चौपाट ताश वगेरा खेद दे इक दूसरे थो म्ल्क मातें, इक कि घैनकार लें दे सी, इहो जी ही एक मेफिल दे वीच मैंनू भी गपवाज दे दर्शन होये छी तो उस मेफिल वीच एक गपवाज क्या रहा सी के पिछले साल ओहो शिमले दे इक कने जंगल दे वीच एक पहाडी दे चोटी दे बैठा सी के इक पास्यों उसने किसे जंगली जनवर दे आउन दी आवाज सुनी केंदा जदों ही मैं उसे जंगली जनवर दी आवाज सुनी ता मैं अपनी केंदा सोटी लेके लाठी मतलब सोटी सोटी लेके केंदा मैं नीज लाके देखन लागया चंगी तरह देख्या आले दो आले के इहे आवाज किसी है तां केंदा मैंनू थोड़ी देर बाद ही कुछ ही पलांदे विच मैंनू एक शेर ते शेर नी दा जोड़ा नजर आया ओ दोनों ही पहला पांदे मेरे वाल आ रहे सी केंदा स्रीरोन था एनना जादा मजबूत सी एनना उचे लम्मे काद दे सी के जिमें केंदा दूरों हूँ हाथी नजर आ रहे सी जदों केंदा हो सामनी आये तो मैं बिल्कुल भी न डर्या मैंनू वेख देया सार केंदा उनना ने मेरे ते मिलवा हामला कर देता केंदा मैं की केता मैं एक द्राख्त दे पिछे खड़ा हो गया ते अपनी पुजिशन ले ली जित्थों मैं केंदा दो गाज लंबी एक डांग जड़ी सोटी मेरे कोल सी केंदा ओहो सूत के मारी पाव ओहो उस ते निसाना बिन के मारी पहले ही वार्च केंदा जड़ा शेर सी ओ जाके दूर जाके डेग पया पाव हो मर गया उस ते हालत बुरी होगी केंदा एहे जी बुरी हालत देखके शेर नीनू केंदा गुसा चड़ गया इस करके उसने भी मेरे ते हमला कर देता केंदा फिर की सी मैं ओसे सोटी नाल फिर उस ते वार कीता ते ओ भी ओथे ही गश्खा के डिक गी पाव मर गी केंदा छिना पलांदे विच ही दोनों ओथे टेरी हो गए तो इस तरह निया गपवाज गपा मार रहा सी केंदा प्यारा सिंग दाता जी कह रहे हैं कि जदो मैं ओथे उस मेहविल विच पहुंचे आ ता ओ गपवाज इस तरह निया गपा मार रहे सी केंदे बड़ी ही जदों एदन यहों गपा मार रहे सी ता लोक बड़े ही आशाश कार रूठे उनना दिवावा करन लगे ते बड़े खोश हो रहे सी केंदा एनने नो फिर अगे बोल रहे हैं के शेर आते शेर नीन दोरह नो ओथी छड़के रा विच मैं एक अजीव जहां जानवर वेख्या केंदा ओ शेर शेर नीनो मैं ओथी छड़के अगे चल पया जिते मैं एक अजीव जहां जानवर देख्या प्यारा सिंग दाता जी कहने ने के मैं गपी दे पिछे बैठा सी ते मैं हॉली जहे उसी पिठते हाथ फेर देयां के हाँ पाव उसनों इशारा कर देयां के हाँ के तुहून थोड़ी जी जादा वड़ी गप मार रहे हैं हाँ ना सो उन्हों इक इशारा दिता के थोड़ा जा ठीक ठीक सो एस मेरा इशारा समाज के केंदा जड़ा गपवाज सी ओ कहान लगया ओ साच नहीं पैर उसे तरती सी गे पर जड़ा सिर सी ओ अधसमान तक पहुंचदा सी पाव हुन गपवाज ने अपनी जड़ी गप सी उसनों थोड़ा जा कटाए हा के हाँ के जड़ा जानवर सी ओ अशमान तक नहीं चूदा सी पाव असमान तक पहुंचदे आद तक उधे तक पहुंचदा सी केंदे फिर मैं इशारा किता प्यारा सिंग दाता जी केंदे मैं फिर इशारा किता ते फिर उने कहा के नहीं नहीं हां सच पैर उस दे तर्थी दे सन पर ओहो चुथाइस मान तक पहुंच दा सी केंदे मैं फिर उस दा पैर दबाया तो मेरे मूँ वल वेख के कहन लगया रमतिया हुन दा से इस तों काट मैं की कप मारां की ब्यान करां उस दा कद पाव उसनु ए महसूस होया के जे मैं इस तो छोटा जानवर दसांगा ता फिर वो जेडी मैं फुकरी मारनी सी फड जेडी रहे हुना ने लगनी इस करके हो उस हाल कह रहा कि तु ये मैंनो और छोटा जानवर कर ली क्यों कहारों है ठीके मैं केनदे फिर प्यारा सिंग दाता जी कहन देनी मैं उस दे अग्गे सेरणबा आके सीरनीमा करके चुय करके अग्गे तुरपया ता पता चल्लेया के जयों ही मैं केंदे ओथों निकलेया ता उस जेडा ओहू बोड सी ओदे विच्चुं एक छोटा जेहां सापदा बच्चा निकलेया या लोकाने उसनु देखके केंदे शोर मचाया ते कडिया पलांदे विच्च ही उस सापनु मार दिता आते पिच्चों लोकाने देख्या के जेडा इंसान जेडा गापवाज अपने आपनु शेरां दा शिकारी दास दा सी ओहू सापदे बच्चे दा नाम सुनके ही पाज गया चंपत हो गया उत्थों पाव पाज गया दोड गया उस तों डर गया सो इस तरह दी कहानी साननु अपने गापवाज नाल मिलन दी ओहू दास रहने ओ अग्गे दास रहने के गापवाज किथे किथे फैले होई ने के हो जी होंदे ने हे गापवाज केंदे हार एक इनना दी श्रहनी है जड़ी हार थां ते फैली होई है हार थां रहन दे ने हे किते ना किते गापवाज कोई ना कोई तों नू मिल जेगा इनना दे केंदे वड़ावडेरा जेड़ा है ओ पौंधु मालनू केहा जानदा है पॉंदु मालनू एन दा गप बाजान्दा वड़ा वड़ेरा केहा जान्दा है पॉंदु बड़ा पारी गपी सी केंदे उनना दे दो पुतर सी निहाला ते गपाला ए दो में ही अपने वी प्योदे कन कुतर दे सी पाव गुपाला ते नहाला पौंदू मालतों वी वड़े गपई सी एक महफिल दे विच बैठे दुनने गपमार रहे सी साधै बापू कोल कें दा कई हजार मजजा ने ओ मजजा नू कें दा स्वेरी तो शाम ते एक वड़े तलाब दे विच चोंदा है पाव एक चपड़ा सरा तलाव है जित्थे उनना नू, उननादा दुद करदा है, ते लोग की बाल्टीयां परपर के सारा दिना अपने करें दुद लजान्दी रेंदेनी, तयों दुद दा चपड़ जिड़ा है, तलाव जिड़ा है, हर वाक्त केंदा परिया रेंदा है। निहाले दी इस गप ते दे जवाव दे वेच फिर जिड़ा है गुपाला भी अपना गप सणोंदा है अगे जदों दासदा है के तलाव दे वेच दुद पर्यारेंदा है ते नाल ही कहनदा है के मेरे बाप्पू दी खुरली एन्नी वड़ी है अपा आव उन्ना डंगरानू उन्ना मज्जानू बननन दे लेई एक खुरली जड़ी बनाई होई है जिथे मज्जान चारा खान दियां हन खुरली उसनू क्या जानदा है एक मर्जान दे खान लेई एक एरिया बनाया जानदा है थोड़ा जया उच्छा जेसे आले दो आले एक वाट जही बना की मतलों उन्हों एक टोकरी दी तरह आपा क्या सक देयां कि उन्हां दे खान दा एक चारा पाउंदे ले एक जगा बनाई हुंदी है ठीके उसनु खुर वड़ी खुरली बनाई हुई है चेड़ी दिल्ली तो शुरू हुंदी है वाशेंगटन तक है अमेरिका देविच अमरीका देविच वशेंगटन तक एड़ी वड़ी केंदा दिल्ली तो लेके वशेंगटन तक एक खुरली होना ने बनाई हुई है ओथे ओ मज्जा केंद बन्निय रहंदियाने ते अपना चारा खांदियां रहंदियाने। तां उसी इस गपते फिर गुपाला बोलता है, वो बासकर गपिया, तेरे बापु दा साध्ये बापु नलकी टाकरा, के अन्दा साध्ये बापु कोल अकास तो जमीन तक, पाव् तरती तो लेके उस अंबर तक अकास्त काके एक लंबा नेजा है जदों केंदा ए महसूस हुंदा है पेंड वाले आनूं देश वाले आनूं के हुण मी नहीं पया रहा सोका पया रहा है तां ओ आके मेरे बापु दे चर्नी डेग जान देने के हुण तू की कर पदला विच अपना नेजा खबो ते बार कर दी है ते जड़ा बदल हन उन्ना देविच असमान देविच अपना नेजा चबो ते खबो ते चिरना पला देविच वर्खा हो जान दी है ते घेत जड़े सुखे पैस यहों होरे परे हो जान दे हैं। ते गुपाले दिये गाल सोन के नहाला उसनू विचों ही टोकदा है के बासकरोजबल जबल एक मूर्ख जे व्याक्ती जेनू अपना उनू जबल कैदने ने जेन थोड़ा जा दिमाग तोर। काट काम करदा हो जीसा शो मूर्ख वी अक्तीनू जबल कहने है बड़ा उननों कहनना कि बासकर जबला जे तेरे प्योधि करेंदा एड़ा वड़ा नेजा है उन एड़े वड़े नेज़े नू राखधा किते थां गोपाला उसे जवाब हुँच केंदा है के तेरे प्याधी खुर्ली विच सो पैलना निहाले ने कहा ची न солнि कि मेरे प्याधी खुर्ली कित्थो पणी हुई या डीली तो लेके वशिंग्टन तक तक गोपाल्ला जवाब दिन दा है केंदा ओसे खुर्ली विच मेरा प्याध नेज़ा राखदा है तो इस तरह दियां गल्लाँ है गप्पी जड़े हैगेने हो कर देने ते सुन वाले अनपड जड़े लोक ने पिंडा वाले पोले पाले लोक इना दा विश्वास भी कर लें देने अगे उहो दिल्ली दे किले वारे एक गप मार देने तो आन्नू पता है कि लाल किला किमे दिल्ली पुझे आसी तो दास देने कि आज तो 200 साल पहला एहे किला गोल कंडे दियां पहाडियां ते खड़ुता सी साड़े पिता पॉंदू मल ते चाचयां लच्छूराम मिर्जे ते दिनने ने इस दियां 4 नुक्रा न आल 4 हाथी कैंदा कसके बन ले हाथीयां न न रसे पाके इस जिड़े है गया किले दे 4 पासियां ते नुक्रा ते किनारेयां ते 4 खूंजियां दे वेट्चो उन्हान नू बन ले जो पजले ते नाल चार हाथी जा रहे सी ते पिछे विछे मेरे प्यो ते चाचे आ रहे सी फेर केंदा अगे की सी ओना हाथी आने जमना किनारे जाके ओन हाथी जड़े सी दाम तोडगे जित्थे ओन किला खड़ा दिता गया ते जड़े हूँ हाथी सी ओना नू तू के जमना दे विच सुट दिता मेरे चाच्चे याते मेरे प्यों उराने तेजड़ा एहे लाल की लासी केंदा ओ मुगलां दे हवाले कार दिता इस तरह दियां गपां उथे हो मार दे हन दोमे गपवाज हले उपर वाला कारनामा खतम कार दे तांस रोते केंदा वावा कर उठ दे बड़ा ही खुश होंदे उन्हां दियां गल्लां सुनके केहा जानदा है के आज दे गपी पोलू माल जेड़ा है गासी पॉंदू माल स्वारी जेड़ा पॉंदू माल सी ओसे दी उलाद मनने जानदेने आज जेड़े लोग जेड़े आज लोग गपा मार देने वो किसे ना किसे तरीके नाल शायद पॉंदू माल दे ही खांदान वीचों होन ठीके ता इस तरह नियां गल्लां गपवाज बारे साननों प्यारा सिंग दाताजी दास रहे हन फिर अगे कहनदे व्या शाधियां दे विच भी ए लोग गपा मारनों नहीं हडदे ही व्यास शाधियां बारे वी एहे लोग गल्लां कर देने एहो जे समागमा उत्ते ए अपनी स्यानप दे क्रिश्मे कहनदा विखाउंदे ने व्या शादियां तेवी ए पुद्धू मल दी अलाद बढ़ियां डींगां मार दी हैं कोई पुराणा मुड़ गप्पी कहेगा साड़े वक्ते दी की पुछ देऊं पाव साड़े समें दी की पुछ देऊं ओदों कोई वेला सी कहेंदा जदों साड़े चाचे दी शादी चाचे दे मामे दे साले दी शादी सी चाचे दे मामे दे साले दा व्या सी उस दी वरात बिच कहेंदा वड़े वड़े राजे महराजे शामिल होये सी साहेब महराजा साहेब कोटगर कोटगर दा महराजा केंदा आप हाथी दे चड़के आया सी ते नाल वाइस राये जिनू असी केंनेया ओवी नाल उना दे आये सी नाल ही केंदा ब्राद के सी वस एक ठठा मार दा समुंदर महराजा सहब दे 500 फॉजी सी नाल केंदा जवान जड़े के वर्दियां पेहन के नाल ब्राद दे तुरे आ रहे सी ब्राद नू चार चन ला रहे सी एक हजार ता केंदा निरे कोडे ही सन जोके हिण हिण कर दे ब्राद दे दोही पासी मार्च कर रहे सन ओदर गपी महराज दी पतनी अपना पाशन अलाप रहे हुँदी है एक पासे ता गपी अपने किसे रिष्टेदार दे व्यादी गप मार रहा है कि उथे महराजा अपनी सेना दे नाल ब्राद लेक दे विचाया सी ते दूसरे पासे उसे गपी दे कारवाली अपनी पाशन अलाप रहे हुदी है अपनीया पाव एक पासे गपवाज अपनीया गपा मारर लगए हुए है तो उस दी पतनी अपनीया गपा मारर लगी हुई है जिस दोरानों दास दी है कि मेरे पेक्यां दे विकार बहुत सारियां चीजां सी ते मेरे पेक्यां ने कहन दी मैंनों 500 मज़ां ते 10 तोले सोना जेडियां सी यह दास दे विच दित्तियां सी गियां ता आपस दे विच असी जे देखिये ता उस गपी दे बोलन अते गपवाज दी पतनी दे बोलन दे विच फर्क सानु अगे दिखाई देवेगा तो वो कहन दी है कि एन्ना कुष देन दे बावजूद वी मेरे सोरे कार दे विच मैंनों कोई खुशी नी मेली पाव उस दे सोरे उसने ग्रीवद सांदी है हो वो कहन दी है कि मेरे कार दे विच मज्जा सी दोद सी अनाज सी खुला पर मेरे सोरे कार दे विच उसनों कुझ नी मिले है इथे ओकेंदी है कि मैं नंगे पुखे नंगे आंदे पल्ले बननीगी इथे ना चाज़दा खाना है ना चाज़दा पीना उसनू मिल रहा है इस तरह हो मतलत दर्साँदी है कि मैंनू किस तरह सौरे का अर्दे विच एक पुखे नंगे लोकां दे नाल रहना पैरहा है पेके का अर्देविच में कदी कोई कामनी किता सी क्योंकि उत्थे नौकर चाकर सी ते सौरे का अर्देविच में नू आके बहुत सारा कम करना पैरहा है सारा दिन उस दा काम देविच निकल जानदा है इस तरह दियां गपां दूसरे पास से जड़ी है उसी पतनी मार रही है जड़ियां के गपवाज दे बिलकुल ही विप्रीत हन बिलकुल ही उसे ओपसिट हन सो इस तरह असी देख देयां के ए जड़े गपवाज ने एहे गपां मार देने फिर जदो ए गपवाज दी करवली एहे गपां मार रही हुंदी है ता कोई पास बैठी नाल ही बैठी गवांडण है जड़ी संती वो केंदी है के हां बसंती नूँ पाव अपनी दूसरी सांथन नूँ केंदी है के साच केंदी है विचारी प्योदे कार वीच इसनू खान नू नहीं सी मिलदा ए टबर गवांडियां तो लसी मांग के गुजारा करदा सी पर सौरेयां दे करवड़यां ही बावल दे बेड़े बनियां मच्जा दी याद इसनू आ गई सू पाव ओ भी उसते कमेंट कर दी है ओ उसतो जानू है क्यों किस तरह दी है उसते पेके किस तरह दी हन इस करके ओ उसते कमेंट कर दी हुई केंदी है के हां ये साच केंदी है पाव उस दे opposite बोल के नाल ही एक केंदी है के साच केंदी है ते नाल ही अपनी गल दे विच उस दे opposite बोल के उस दी गल दे व्यांग कर दी है उस दी गल दे टिपनी कर दी है कमेंट कर दी है जिस तरह बच्यों तुसी आपस्ते विच अपने दोस्ता में तरह दे विच एक दूसरी नूँ गल करके कमेंट कर दे हूँ हना किसे दी गल वड के जेकर तोड़ा कोई दोस्त कोई गल कर रहा है ता तुसी उस दी सचाई जान प्यारा सेंग ताता जी केंदे ने के अल्ला वुचावे इस कौम दे लोकानू इना गापवाज जांतू पर नाल ही उन एवी केंदे हन के अगापवाज साडे लेई बहुत जुरूरी हला ने मतलब ग्रेज कर देने उनना ते कमेंट कर देने पर एवी कहन देने के किते ना किते ए गापवाज साड़े लेई जुरूरी वी हान क्योंके ए साड़े जीवन दे वेच मनोरंजन धा साधन बने रेंदे हान इनना नाल असी अपनिया जडिया दुख ने गम ने उन्ठा लू कुछ समय लई पोल जान दे हान इनना दिया गल्ला सुन के असी खुश हो जान दे हान सो एस करके ए साड़े जीवन दा एक अनिखडवा आंग होन दे हान सो आस कर दी हान तो हान नू ए वार तक चंगा लगया होवेगा चंगी तरह समझा गया होवेगा आते तुसी इसनू पढ़के अनांद मानिया होवेगा ता अनुवाद